हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pooja fashion boutique में। दोस्तों आज मैं आपको salwar me pocket लगा के दिखाने वाला हूं, जो कि इसे जेब भी बोलते हैं। तो ये किस तरह से लगाना है ये सारा मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। तो ये देखिए, जिधर हम नाड़ा डालने का नेफा खोलते हैं तो वहाँ पे हमें एक पैर दबाव देते हुए इस तरह से सिलाई लगाना है। उसके बाद में नाड़ा डालने के लिए एक इंच से सवा इंच बीच में हम एक गैप छोड़ेंगे। उसके बाद में नीचे तक हमें सिलाई लगा देना है। इस तरह से सिलाई को नीचे पक्का करके इस तरह से धागा कटिंग करना है। और इसके बाद में ये देखिए जो दबाव है दोनों तरफ पलट देना है। इसमें करनी है दोस्तों, तो इसे हम सिर्फ इसी तरह से पलटेंगे, अंदर की तरफ फोल्ड नहीं करेंगे। इस तरह से पलटने के बाद में दोनों तरफ हमें किनारे पे सिलाई लगा देना है। तो इस तरह से देखिए नाड़ा डालने का हमारा नेफा खुल जाता है। इसके बाद में ये देखिए दूसरी साइड हम एक पैर का दबाव देते हुए हमें नीचे तक सिलाई लगा देना है।
बेल्ट एक इंच हमें ज़्यादा काटनी है, जितनी आपको बेल्ट तैयार चाहिए उससे एक इंच एक्स्ट्रा बेल्ट कटिंग करें।
तो इस तरह से हमने सिलाई लगा दी है। अब इसके बाद में क्या करना है, ये देखिए इसका जो बीच सेंटर है, यानी नाड़ा डालने का सेंटर और बैक का सेंटर, उनको दोनों को एक साथ में मिलाना है। तो इसे हम पहले बराबर कर लेते हैं, ये जो नाड़ा डालने वाला सेंटर है और बैक का, उसे मिलाने के बाद में ये देखिए हमें इस तरह से बराबर मिलाना है ताकि ज़्यादा इधर उधर ना हो। और दोनों तरफ का सेंटर जो साइडों का होता है तो वो बराबर करने के बाद में दोस्तों राइट हैंड में ये देखिए इस तरह से हमें कटिंग कर देना है। तो ये पॉकेट हम राइट हैंड में बना रहे हैं, इस चीज़ को आप ध्यान रखें। और ये देखिए जिधर हमारा नेफा फोल्ड होगा तो उस साइड में डेढ़ इंच पे एक हट के पहले निशान लगाना है, फिर उसके बाद में हम एक सवा डेढ़ इंच के हट के निशान लगाएंगे जितना हम नेफा फोल्ड करते हैं। ये देखिए इस तरह से। और इसके बाद में दोस्तों जो पॉकेट का मुंह बनेगा तो वो हमें निशान लगा लेना साढ़े पाँच इंच तक। तो ये साढ़े पाँच इंच आ रहा है यहाँ तक, और ये हमें आधा से पौना इंच दबाव छोड़ना है जो हम सलवार में जोड़ेंगे। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखें, नीचे तक पॉकेट का मुंह नहीं खोलना। और अब हम क्या करेंगे, पॉकेट की कटिंग करेंगे। तो पॉकेट के कपड़े को हम डबल फोल्ड करके रखे हैं और नीचे से हम नाप लेंगे इसे। तो दोस्तों साढ़े तेरह से चौदह इंच हमने लंबाई इसकी रखी है और यहाँ पे देखिए हम छः इंच रखेंगे। नीचे की साइड हमें क्या करना है, साढ़े छः से पौने सात इंच चौड़ा रखना है और इस निशान को इस तरह से सीधा लगाना है। और इसके बाद में ये देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, नौ से दस इंच हटके इस तरह से राउंड शेप देना है, जो ये पॉकेट हमारी नीचे की तरफ की होती है। और इन निशानों पे हमें पॉकेट को कटिंग कर देना है।
तो ये देखिए पॉकेट इस तरह से हमने कटिंग कर लिया है। ये देखिए हमारा सीधे की तरफ हमने रखा हुआ है, नेफा जिधर फोल्ड है उल्टा हमने नीचे की तरफ रखा है। अब ये पॉकेट के कपड़े को इस तरह से खोलना है और ये देखिए जो नीचे की तरफ ये निशान लगा हुआ है जहाँ से नेफा हम फोल्ड करते हैं, एक तो ये फोल्ड करने वाला निशान है, दूसरा ये निशान है। तो इस निशान से आधा इंच कपड़ा हमें पॉकेट वाला ऊपर की तरफ रखना है ताकि जब हम नेफा फोल्ड करेंगे तो उसके अंदर ये पॉकेट का जो कपड़ा है तो वो अंदर की तरफ दब जाए। इस तरह से रखने के बाद में ये देखिए हम निशान पे निशान एक ऊपर की तरफ उठा लेते हैं और इसमें अब हम सिलाई लगाएंगे। नीचे की तरफ हमें ध्यान रखना है कि आधा से पौना इंच बेल्ट का कपड़ा छोड़ना है और एक पैर हट के सिलाई लगाने के बाद इस तरह से घुमाएंगे मशीन को और एक पैर हटते हुए सिलाई यहाँ तक हमें कंप्लीट करना है और इस तरह से सिलाई को यहाँ पक्का कर देंगे। अब दोस्तों ये सिलाई तक हमें इस तरह से कट लगाना है, ध्यान रखना है कि सिलाई हमारी ना कटने पाए। और इस पॉकेट को इस तरह से फोल्ड करने के बाद में ये देखिए अंदर की तरफ हम पॉकेट को पलट देंगे। तो ये देखिए फिनिशिंग से हमारी यहाँ पे पॉकेट इस तरह से पलट जाती है अंदर की तरफ। अब हमें क्या करना है, पहले लब पे सिलाई लगाएंगे, यानी बिल्कुल किनारे से सिलाई लगाना है और अंदर की तरफ एक पैर हट के ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगाना है अब, और यहाँ पे भी हमें लब पे ही सिलाई लगाना है। तो इस तरह से ये देखिए पॉकेट का मुंह बन चुका है। अब दोस्तों ये जो पॉकेट है तो अभी उल्टा इसी तरह से रहने देना है और उल्टा हमें इस तरह से फोल्ड करना है। जब इसे हम पलटेंगे तो दोस्तों पलट देंगे तो ये सीधा हमारी पॉकेट बन जाएगी। अब एक पैर का दबाव लेते हुए ये देखिए पॉकेट को हम जहाँ तक बेल्ट है हमारी यहाँ तक नहीं फोल्ड करना, जहाँ बेल्ट है वहाँ तक हमें सिलाई लगा देना है और इस तरह से देखिए बेल्ट के पास से इस तरह से राउंड घुमा देना है और यहाँ पे हल्का सा एक कट लगा देंगे। अब पॉकेट को हमें देखिए इस तरह से पलट देना है। पलटने के बाद में इसके अंदर का दबाव सारा निकालने के बाद में दोस्तों इसके लब पे सिलाई हमें लगानी है। ये देखिए हम इस तरह से सिलाई एक इसमें लगाएंगे। ये जब हमारी सिलाई इस तरह से कंप्लीट हो जाती है तो पॉकेट को देखिए इस तरह से हमें नीचे की तरफ रखना है फिनिश करके, और बेल्ट को इस तरह से हम बराबर मिला लेंगे। और ये देखिए मिलाने के बाद में ये जो मार्जिन हमने छोड़ा है सलवार में जोड़ने के लिए, तो इसको ध्यान रखना है कि ये सिलाई के साथ में हमारी पॉकेट के साथ में अटैच ना होने पाए, सिर्फ हमें ये किनारे पे सिलाई लगा के इसे पक्का करना है। ये देखिए इस तरह से, और ये देखिए जो दबाव है तो हमने छोड़ दिया, इसे अटैच नहीं किया, लब पे ही सिलाई लगाया। और ऊपर की तरफ इस तरह से अटैच करना है। और अटैच करने के बाद में ये देखिए हम बेल्ट को इस तरह से उल्टे की तरफ पलटेंगे और पॉकेट में पहले एक यहाँ पे कच्ची सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारी पॉकेट इधर उधर ना हो।
ये देखिए फिक्स रहेगी, इसमें हम कच्ची सिलाई लगाएंगे। और ये कच्ची सिलाई लगाने के बाद में इस धागे को इस तरह से कटिंग कर देना है। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, बेल्ट को इस तरह से उल्टा रख के अब इसमें हम दबाव देते हुए सिलाई लगा देंगे। और ये ध्यान रखना कि ये देखिए जो पॉकेट है इस तरह से हमें नज़र आ रही है कि पॉकेट कहाँ से है, तो उससे थोड़ा सा हट के सिलाई लगाना है ताकि पॉकेट का मुंह बंद ना होने पाए। और यहाँ पे ध्यान रखना है कि पॉकेट हमारी इसके साथ में ना दबे। तो ये देखिए जो दबाव है हमारा सलवार में जोड़ने के लिए, तो वो इतना हमने पौना इंच हट के ही पॉकेट को अटैच किया है। तो इसी तरह से आपको पॉकेट लगाना है। और दोस्तों अब देखिए क्या करना है, दबाव को उस तरफ पलट के इसके लब पे सिलाई लगाना है। और जहाँ से हमारा मुंह खुला हुआ है पॉकेट का, तो वहाँ पे इस तरह से हमें सिलाई को पक्का करना है। और पक्का करने के बाद में ये देखिए अब नीचे तक हम जहाँ तक हमारी पॉकेट का मुंह खुला हुआ है तो वहाँ पे लब के सिलाई लगाते हुए ये देखिए ध्यान रखना है कि सिलाई हमारी नीचे के दबाव में ना टच होने पाए, क्योंकि वो सलवार फिर जोड़ने में दिक्कत होगी।
ये देखिए इस तरह से हमने इसमें पॉकेट अटैच कर लिया है। अब दोस्तों हमें नेफा फोल्ड करना है। ये देखिए जहाँ पे हमने नाड़ा डालने के लिए मुंह खोला है तो वहीं से हम नेफा फोल्ड करना शुरू करेंगे। इस तरह से
ये देखिए जो निशान हमने लगा रखा है डेढ़ इंच का, तो वो वहाँ से फोल्ड करने के बाद में थोड़ा सा अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड करेंगे और हमें लब पे सिलाई लगाना है। ये देखिए इस तरह से। अब दोस्तों ये देखिए जो पॉकेट है तो इस जो नेफा हम फोल्ड कर रहे हैं तो उसके अंदर दबाव इसका दब रहा है, बाहर की तरफ बिल्कुल भी नहीं निकलने पा रहा। तो इसी तरह से आपको नेफा फोल्ड करना है पॉकेट लगाने के बाद में। ये देखिए इस तरह से हम नेफे को फोल्ड कर ले रहे हैं। जब हमारा नेफा फोल्ड हो जाएगा उसके बाद में दोस्तों हम आपको बताते हैं किस तरह से इस सलवार में जोड़ना है। और ये धागे को हमें फिनिशिंग से कटिंग कर देना है। तो ये दोस्तों देखिए पॉकेट हमारी सलवार में लग चुकी है, इसे हम जेब भी बोलते हैं। तो इसमें आप बटुआ भी डाल सकते हैं, फ़ोन भी डाल सकते हैं और दोस्तों इसमें पैसे वगैरह डाल सकते हैं या छोटी कोई सामान है तो वो भी डाल सकते हैं पॉकेट में, कोई दिक्कत नहीं, आसानी से इसमें आ जाएगा। और दोस्तों एक पॉकेट हमारी जो सीधी लगती है तो वो भी मैं किसी वीडियो में आपको बना के दिखाऊंगा। और सिली हुई सलवार में भी पॉकेट किस तरह से लगाते हैं तो वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी में बताऊंगा।
ये देखिए
हमने इस तरह से पॉकेट लगा लिया है और ये जो हमारा दबाव बचा हुआ है तो ये सलवार में बेल्ट को अटैच करने के नीचे जो दबाव होता है आधा से पौना इंच, आधा इंच वो ऐसे दबाव देते हैं, तो ये दबाव हमारा आराम से उसमें एडजस्ट हो जाएगा। और इस तरह से हमने पॉकेट लगा दिया। दोस्तों ये देखिए हमें कच्चा भी इसका खोल देना है, जो हमने पॉकेट लगाते टाइम कच्चा लगाया था ताकि पॉकेट हमारी इधर उधर ना हो।
और दोस्तों अगर आपको इस salwar me pocket lagane ka tarika पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब हम नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में कुछ नया लेके, तब तक के लिए thank for watching this video.